इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग बात करने वाले हैं PAN Aadhaar के नेम और डीओबी और जेंडर मिसमैच के बारे में। जब आप PAN card Aadhar card को लिंक करा रहे हैं तो अधिकतर लोगों ने जिन्होंने भी हज़ार रुपये की पेमेंट कर दी है उसके बाद में उनको ये एरर यहाँ पे फेस करना पड़ रहा है। अब खाली आप लोगों के पास में सिर्फ और सिर्फ दो दिन बचे हैं, तो लेट सपोज गाइस अगर आप करेक्शन नहीं करवा पाए, आप अपना PAN card Aadhaar card link नहीं करवा पाए, तो क्या उसके बावजूद भी आपको ऑप्शन दिया जाएगा कि आप लिंक करा पाएंगे? क्या आपका अगर PAN card डीएक्टिवेट हो गया तो उसको आपको एक्टिवेट कैसे करना है। साथ में गाइस एक नया बायोमेट्रिक यहाँ पे प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है, अगर आपका यहाँ पे मिसमैच है उसके बावजूद भी आप यहाँ पे लिंक करा सकते हैं। तो गाइस ये सारी चीजें आपको जानने को मिलेगी इस वीडियो के अंदर, तो पूरा वीडियो यहाँ पे जरूर देखिएगा। पहले बात करते हैं कि इशू क्या आ रहा है। तो देखिए जब आप अपना PAN card Aadhaar card linking कराते हैं ऑनलाइन के लिए, जब आप रिक्वेस्ट डालेंगे तो आपकी स्क्रीन के सामने ऐसा आपको जो है यहाँ पे नोटिफिकेशन मिलने वाली है कि यहाँ पे मान लीजिए डीओबी मिसमैच है या फिर नेम वगैरह मिसमैच है, क्योंकि PAN card Aadhar card का जो सिस्टम है वो उसका जो डेटाबेस होता है सिंपली तीन चीज़ों को वेरीफाई करता है। पहली चीज़ होता है नेम। नेम के अंदर सिंपली आपका फर्स्ट नेम वो वेरीफाई करता है, लास्ट नेम चलिए ठीक है, अगर PAN card में लास्ट नेम नहीं डला हुआ या aadhar card में डला हुआ है तो चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फर्स्ट नेम यहाँ पे एग्जैक्ट होना चाहिए। सेकंड थिंग जो डेट ऑफ बर्थ है उसके अंदर भी जो ईयर होता है वो यहाँ पे मैच होना चाहिए, क्योंकि कई बार aadhar card में आपका फुल डीओबी नहीं होता है, सिर्फ ईयर दिया होता है, लेकिन लेट सपोज अगर आपका ईयर भी मिसमैच है तो उस केस में वो लिंक नहीं होगा। तीसरी चीज, अगर आपका जेंडर यहाँ पे मैच होना चाहिए, मतलब PAN card Aadhar card दोनों के अंदर ही मेल और या फीमेल जो भी है वो यहाँ पे सिमिलर होना चाहिए। अब गाइस बात करते हैं हम लोग सॉल्यूशन के बारे में। अगर आपको भी ये प्रॉब्लम यहाँ पे फेस करनी पड़ रही है और लेट सपोज अगर आपने रिक्वेस्ट यहाँ पे ऑलरेडी डाल दी है तो आपके पास में केवल दो ही सॉल्यूशन है। पहली चीज तो ये, अगर आपके मान लीजिए aadhar card में नेम करेक्ट है तो सिंपली आप PAN card में जो है एनएसडीएल की प्रोटन की वेबसाइट के ऊपर जाकर करेक्शन यहाँ पे करवा सकते हैं। और इसके ऊपर भाई हम लोगों ने जो है पूरा एक सेपरेट वीडियो यहाँ पे ऑलरेडी क्रिएट कर रखा है कि कैसे आपको डीओबी और अपना जो जेंडर है या फिर लेट सपोज आपका जो फुल नेम है वो आप कैसे यहाँ पे करेक्शन करवा सकते हैं। आपको कहीं पे भी जाने की जरूरत नहीं है, एनएसडीएल की प्रोटन की वेबसाइट है, वहां पे एक सौ सात रुपए की आपकी फीस लगेगी और आपका PAN card के अंदर करेक्शन हो जाता है। तो इस वीडियो की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर प्रोवाइड कर दूंगा। बाकी गाइस अगर आपको aadhar card को यहाँ पे करेक्शन कराना है तो आपको यूआईडीए के सेंटर जाना पड़ेगा, तो आपको नियर बाय ये लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा जहां पे आपको नियर बाय आधार के सेंटर मिल जाएंगे। लेकिन अब प्रॉब्लम क्या है ना, अब आपके पास में बचे सिर्फ दो दिन, अब दो दिन के अंदर तो करेक्शन पॉसिबल होगा नहीं। तो गाइस यहाँ पे गवर्नमेंट ने एक और सॉल्यूशन निकाला है, नया सॉल्यूशन है, बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन है एनएसडीएल प्रोटॉन और यूटीआई सेंटर्स के ऊपर। तो देखिए गाइस इसके ऊपर भी मैंने कल यहाँ पे वीडियो बनाया था, लेकिन कई लोगों ने मुझे कमेंट किया कि ये न्यूज़ यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट नहीं है, तो मैं आपको इंश्योर करना चाहूंगा। आप देख सकते हैं स्क्रीन के सामने ये इनकम टैक्स का इंडिया का ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट है जिसने यहाँ पे ये अनाउंस किया है। अगर आपके डेमोग्राफिक यहाँ पे मिसमैच होते हैं, नेम मिसमैच होता है, डेट ऑफ बर्थ मिसमैच होती है, जेंडर मिसमैच होता है, तो भाई यहाँ पे प्रोटोन और यूटीआई दोनों के सेंटर के ऊपर जाकर आप बायोमेट्रिक तरीके से यहाँ पे वेरीफाई करवा सकते हैं। वहां पे डेमोग्राफिक मिसमैच को जो है इग्नोर किया जाएगा। और गाइस इस वीडियो के अंदर मैंने आपको बताया भी था कि यहाँ पे आप देख सकते हैं जो भी एनएसडीएल का सेंटर होगा, जो भी सेट, उसका जो यूआई यूएक्स होगा वो किस तरह से उनको दिखेगा, और इस टाइप के उनकी स्क्रीन के सामने यहाँ पे स्टेप्स आएंगे और यहाँ पे जो भी फिंगरप्रिंट्स होंगे आधार के अंदर जो भी रजिस्टर फिंगरप्रिंट होंगे वो जैसे ही वेरीफाई हो जाते हैं वो बेसिकली जो है आपका जो डेमोग्राफिक डिटेल्स होता है उसको बाईपास कर देता है और इजीली आपका PAN card Aadhaar card यहाँ पे लिंक हो जाता है। अब गाइस कई लोगों को प्रॉब्लम यह आई कि वो जितने भी सेंटर है उनके नियर बाय, उन्होंने जब यहाँ पे सर्च आउट किया, जब उनको कॉल वगैरह लगाया तो वो सभी सेंटर यहाँ पे मना कर रहे हैं कि इस टाइप का उनको कोई भी इंस्ट्रक्शन वगैरह नहीं मिला है। तो गाइस उस केस के अंदर यहाँ पे प्रोटोन ने स्पेशली एक नया लिंक यहाँ पे प्रोवाइड करा है, search tin F C and PAN centre near your location having the biometric based facility to authenticate Aadhaar while accepting your PAN application. तो गाइस ये लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा। इस लिंक के अंदर आप देख सकते हैं, अगर मैं बात करूं पूरे ऑल ओवर इंडिया की तो यहाँ पे इन्होंने जो है 1400 से भी ज़्यादा यहाँ पे सेंटर बेसिकली यहाँ पे प्रोवाइड कर रखे। तो गाइस यहाँ पे एक्सेल शीट के अंदर आपको क्या करना है, सिंपली आपको अपनी लोकेशन को यहाँ पे फाइंड आउट करना है। लोकेशन फाइंड आउट करने के बाद में यहाँ पे आपको उनका कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह मिल जाएगा सेंटर वगैरह का, और काफ़ी कम सेंटर है, मैं रियली बता रहा हूँ सारे सेंटर ये चीज़ें नहीं कर रहे हैं, काफ़ी कम सेंटर है जिनके पास में बायोमेट्रिक चीज़ें और इन चीज़ों के लिए इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं। तो आपको केवल स्पेशली इन्हीं सेंटर्स को यहाँ पे कॉन्टैक्ट करना है और पूछना है कि यहाँ पे उनकी शॉप पे या उनके जो सेंटर पे ये चीज़ अवेलेबल है कि नहीं है। साथ में गाइस यहाँ पे मैं फीस भी बताना चाहूँगा। आपने जो हज़ार रुपये का यहाँ पे पेमेंट किया था तो बायोमेट्रिक फैसिलिटी के अंदर आपको अपना पैन कार्ड लेके जाना है, आधार कार्ड लेके जाना है और जो हज़ार रुपये का आपने जो चालान जनरेट किया हुआ वो लेके जाना है। बस यहाँ पे आपकी पचास रुपये की एक एक्स्ट्रा फीस लगेगी जो सेंटर ऑब्वियसली बात है सर्विस देने के लिए आपसे यहाँ पे चार्ज करने वाला है। यानी हज़ार रुपये का आपका चालान हो गया और पचास रुपये आपको सेंटर को देने हैं। और अगर PAN card Aadhaar card के अंदर नेम के अंदर मिसमैच है, डीओबी के अंदर मिसमैच है, उससे कुछ भी फर्क नहीं यहाँ पे नहीं पड़ने वाला है। सिंपली आपको अपने जो है बायोमेट्रिक को वेरीफाई कराना है। जैसे आपके फिंगरप्रिंट यहाँ पे वेरीफाई होंगे उनके डिवाइस के ऊपर, आपका PAN card Aadhaar card simply तरीके से यहाँ पे लिंक हो जाएगा। अब गाइस बात करते हैं उनके लिए कि let suppose अगर गवर्नमेंट यहाँ पे ड्यू डेट एक्सटेंड नहीं करती, जो कि यहाँ पे तीस जून दो हज़ार तेईस है यहाँ पे ड्यू डेट लिंकिंग कराने की, तो उस केस में आपके साथ में क्या होने वाला है। तो यहाँ पे सिंपली आपका पैन कार्ड जो है इनऑपरेटिव हो जाएगा, तो आपको ऐसे ज़्यादा घबराने वाली बात नहीं है। यहाँ पे स्टिल आप एलिजिबल होंगे लिंकिंग प्रोसेस के लिए। तो गाइस यहाँ पे गवर्नमेंट ने अपनी नोटिफिकेशन के अंदर साफ यहाँ पे बता रखा है कि यहाँ पे जो हज़ार रुपये की पेनल्टी है, अगर आप ऑलरेडी पे कर चुके हैं तो वापस आपको पेनल्टी पे नहीं करनी है। आपको जो सेम प्रोसेस मैंने बताया वही आपको यहाँ पे जो है वापस जो है एप्लीकेबल करना है। यानी आप ऑनलाइन जो है अपना PAN card Aadhaar card के अंदर जैसे आपका करेक्शन हो जाता है आप ऑनलाइन रिक्वेस्ट डालिए। जैसे आप रिक्वेस्ट डालेंगे तो आपकी रिक्वेस्ट यहाँ पे यूआईडीएआई सेंटर को बेसिकली चल जाती है। बस यहाँ पे ये होगा कि एक्टिवेशन का जो टाइम है, जैसे आपका पैन कार्ड इनऑपरेटिव बन जाएगा, फिर उसके बाद में जैसे आप रिक्वेस्ट वगैरह सब कुछ डालोगे यूआईडीएआई सेंटर को, तो एक्टिवेशन का जो टाइम है वो तीस दिन का होगा। यानी तीस दिन के अंदर वापस आपका जो पैन कार्ड है वो इनऑपरेटिव से लेकर वापस जो है एक्टिव वाली सिचुएशन के अंदर आ जाएगा। अगर गाइस यहाँ पे आपको पैन का स्टेटस इनऑपरेटिव बताता है तभी बेसिकली आपका पैन कार्ड यहाँ पे डीएक्टिवेटेड माना जाएगा, वरना आपका डीएक्टिवेट वगैरह होगा नहीं पैन कार्ड, घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है।
तीस जून के बाद में भी सिंपली आप अपना जो है पैन कार्ड यहाँ पे लिंकिंग करवा सकते हो। बस कहीं पे भी जो है विदाउट लिंकिंग जो है आप उस पैन कार्ड को यूज़ नहीं ले पाओगे उस तीस दिनों के टाइम के भीतर। तो यहाँ पे ऐसी कोई हड़बड़ाहट करने की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी, आप तीस जून के बाद भी इजीली यहाँ पे लिंकिंग वगैरह करा सकते हो। So guys hope you like this video. और गाइस इन सभी वीडियोस की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जहां पे आप जो है बेसिकली सेंटर्स वगैरह की लिस्ट वगैरह भी डाउनलोड कर सकते हो। और अगर आपको करेक्शन वगैरह कराना है तो सारे ऑनलाइन स्टेप मैंने ऑलरेडी यहाँ पे मेंशन किए हुए हैं।